हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकिता आपकी english एजुकेटर स्वागत करती हूँ आपका Magnet Brains Hindi पर, जहाँ आपको मिलता है high quality education with so many top courses. CBSE, UP, MP, Bihar, Delhi, Rajasthan board, class six से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के लिए ये सभी कोर्सेज आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं और वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके अलावा students, Magnet Brains English medium पर केजी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के स्टूडेंट्स के लिए सीबीएसई बोर्ड अवेलेबल है और वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट अगेन। तो यानी दोनों ही चैनल्स पे आपको फ्री एजुकेशन मिल रहा है, तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इसका फ़ायदा आप ज़रूर उठाइए। इसके अलावा ई बुक्स और ई नोट्स भी आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं, जिनके लिंक्स आपको दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उन लिंक्स पर क्लिक करते ही इनकी पूरी की पूरी जानकारी आपको आसानी से मिल जाएगी। इसके अलावा स्टूडेंट्स, एक छोटी सी जानकारी ई नोट्स के लिए मैं आपको अभी बता देती हूँ कि ये ऑर्गेनाइज्ड फॉर्मेट में होने के साथ साथ बहुत सारे प्रैक्टिस सेट्स के साथ अवेलेबल है, यानी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हो, हेल्पफुल हो सकते हैं, specially during your exams. Okay, तो मेक श्योर इन लिंक्स पे आप क्लिक करें ताकि इनसे रिलेटेड चाहे ई बुक्स हो या ई नोट्स, आपको सारी की सारी जानकारी मिल जाए। राइट स्टूडेंट्स, इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बाद अब हम बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक पे, जो कि है आपकी पोम the laburnum top के NCERT solutions. तो चलिए स्टूडेंट्स, जल्दी से हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देखेंगे फाइंड आउट सेक्शन। पहला क्वेश्चन है what laburnum is called in your language. अब यहाँ बेसिकली ये पूछा है कि आपकी लैंग्वेज में लेबर्नम ट्री जो होता है उसे क्या कहते हैं। सो बेसिकली हिंदी के अंदर इसे कहा जाता है अमलतास का पेड़, ठीक है। तो अमलतास। अब स्टूडेंट्स, आपकी जगह यानी आपके रीजन में या आपके एरिया में, आपकी अपनी भाषा के अंदर अगर अमलतास के पेड़ को कुछ और कहा जाता है, किसी और भाषा में कहा जाता है, तो वो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, ठीक है। In the Hindi language the laburnum tree is called amaltas. Clear है? Next is which local bird is like the goldfinch, यानी गोल्डफिंच बर्ड जो है वो कौन सी लोकल बर्ड की तरह होती है। So it's Indian lutino ring neck. Basically Indian lutino के साथ इसको रिंग नेक के नाम से ज़्यादा जाना जाता है। क्यों? क्योंकि गर्दन, इसकी गर्दन पे ना एक रिंग सी, एक लकीर सी होती है जो बिल्कुल ऐसा लगता है कि एक रिंग सी है, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा गोल्डफिंच से मेल खाती है, right. Next is think it out. पहला क्वेश्चन है what do you notice about the beginning and ending of the poem, यानी ये जो पोअम है इसकी शुरुआत और इसका जो अंत होता है इसके बारे में आप क्या समझते हैं। At the beginning and the ending of the poem the laburnum tree was standing still.
and silent, just death like. इसका मतलब ये है, ये बिगनिंग और एंडिंग ये वो वाले आ, समय है जब ये जो बर्ड होती है वो बर्ड यहाँ होती ही नहीं है, इस पेड़ के अंदर नहीं होती है, आ, अपने बच्चों के लिए दाना चुगने के लिए गई होती है, यानी in the absence of bird. तो यानी जब बर्ड नहीं है तब तो ये कैसा लगता है शुरुआत में और एकदम जब पोएम ख़त्म होती है तब कैसा लगता है ये पेड़, मानो एकदम स्टिल लगता है, ठहरा और रुका हुआ सा लगता है, बिल्कुल शांत और सन्नाटेदार लगता है और ऐसा लगता है कि मानो इसमें कोई जान ही नहीं है, डेथ लाइक नज़र आता है। ठीक है, समझ में आया students? Next, to what is the bird's movement compared, what is the basis for the comparison? यानी जो बर्ड की जिस तरीके से वो मूव कर रही है, उसकी मूवमेंट जो है उसको किससे कंपेयर किया गया है। ठीक है कि बहुत ही अलर्ट और एक्टिवली वो मूव कर रही है, तो इस मूवमेंट को किससे कंपेयर किया गया है और इस कंपेयर कंपैरिजन का बेसिस क्या है, यानी आधार क्या है, क्यों ये कंपैरिजन हुआ है। तो अगर स्टूडेंट्स आपको अच्छे से ध्यान है, अगर एक्सप्लेनेशन और समरी पार्ट देखा है तो आपको पता होगा कि लिजार्ड से कंपेयर किया है। The goldfinch movement is compare to that of the lizard. ठीक है, तो पहले का आंसर तो हो गया। अब क्यों कंपेयर किया गया है इसको इस तरह से? Because she was abrupt, sleek and alert. ये लिजार्ड के बारे में बेसिकली बता रहे हैं, एक्चुअली बता रहे हैं बर्ड के बारे में कि बर्ड किस तरह से बिहेव कर रही है, और लिजर्ड में भी वो सारी क्वालिटीज़ होती हैं, एब्रप्ट यानी रैपिड, स्लीक एंड अलर्ट यानी बहुत ही फास्ट और बहुत ही चुस्ती सी होती है एक लिजर्ड में, और बहुत ज़्यादा अलर्ट और एक्टिव होती है वो, कि जैसे ही वो कोई भी खतरा देखती है वहाँ से बहुत जल्दी से you know फट फट करके बस वहाँ से हट जाती है, भाग जाती है। ठीक है, और फिर मिलती ही नहीं है। The same movements were observed when she arrived at the tree and moved to the thickness side of the branch at to feed her young ones. Same इसी तरीके की मूवमेंट जैसी एक लिजार्ड की होती है, सेम उसी तरीके की मूवमेंट जो है वो इस बर्ड की भी देखने को मिली जब वो इस पेड़ पर आती है, और जिस तरीके से वो अपने बच्चों के पास इस पेड़ की गहराइयों में, जहाँ ये पेड़ सबसे ज़्यादा घना है, वहाँ चली जाती है और अपने जो छोटे-छोटे बच्चे हैं प्यारे प्यारे क्यूट से, उनको दाना देती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये पूरी मूवमेंट जो है वो इतनी अलर्ट है, यानी यहाँ पर एक एक्टिवनेस दिखाई जा रही है स्टूडेंट्स के, बिल्कुल भी आलस नहीं भरा हुआ है जो बर्ड है उसके अंदर, बहुत ही ज़्यादा एक्टिव है एज इफ कोई लिजर्ड हो। ठीक है, now next is why is the image of the engine evoked by the poet. यहाँ पर जो इंजन वाली जो एक इमेज क्रिएट की गई है वो क्यों करी है पोएट ने?
स्टूडेंट्स, जो इंजन होता है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी मशीन के लिए, चाहे मशीन हो। अब मशीन आ, हम सोचते हैं व्हीकल्स, व्हीकल्स भी तो एक तरीके से मशीन ही हुए ना। तो यानी आ, चाहे कार्स हों, ट्रेन्स हों या कुछ भी हो, हम जैसे आ, जैसे कार्स की या व्हीकल्स की बात करते हैं तो उसमें भी ये दिखाया जाता है ना कि कितनी स्ट्रेंथ है किसी भी कार में या व्हीकल में, कोई कोई भी हो, ठीक है। तो वो उस के इंजन पे ही डिपेंड करता है कि कितना स्ट्रॉन्ग इंजन है। जितना स्ट्रॉन्ग इंजन होगा उतनी ही स्ट्रॉन्ग मशीन होगी, उतना ही लोड वो झेल सकता है, उतना ही स्ट्रेंथ उसके अंदर होती है, उतना ही अच्छे से काम वो करेगा। यानी एक तरीके से अगर हम उसको मान लीजिए घर से कंपेयर करें तो जो घर का मुखिया होता है या कहीं का लीडर भी अगर होता है तो उसे इंजन से ही कंपेयर किया जा जा सकता है कि जितना स्ट्रॉन्ग और जितना मजबूत एक मुखिया होगा, घर परिवार उतना ही अच्छे से चलेगा। और उसी हिसाब से जो ये चिड़िया है, ये जो गोल्ड फिंच बर्ड है, ये भी जो है इतनी ही स्ट्रॉन्ग है, या इसीलिए तो एक ऐसा लगता है कि मानो एक निर्जीव पेड़ है, जबकि उसमें जान है पेड़ में, ऐसा नहीं कि वो निर्जीव है उसमें जान नहीं है, है लेकिन दिखने में ऐसा लगता है कि मानो बेजान हो, कि मानो उसमें जान ही नहीं है। ऐसे पेड़ में जान फूंक देने का काम कर देती है एक चिड़िया, तो इसका मतलब इंजन ही हुआ। उसके अलावा अपनी फैमिली भी उसको भी फुल ऑफ एक्साइटमेंट कर देती है जब वो आती है। जो छोटे छोटे जो बच्चे हैं चिड़िया के, वो भी कितना एनर्जेटिक और खुशी से झूम उठते हैं कि मम्मी आ गई। राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है? तो देखिए, as the engine is the source to run the machine, ठीक है, वो सोर्स होता है जिससे कोई भी मशीन चले। तो जितना स्ट्रॉन्ग इंजन होगा उतनी ही बढ़िया तरीके से मशीन चलेगी, जितना स्ट्रॉन्ग मुखिया या लीडर होगा उतनी ही स्ट्रॉन्ग या उतनी ही बढ़िया तरीके से परिवार चलेगा, ठीक है। The bird is compared to the engine as she is the feeder of her family. चिड़ियों को दाना देती है ना, तो आ, उनको खाना प्रोवाइड करवाती है, ब्रेड एंड बटर, ठीक है। As a machine can not work without an engine, her family can't last without her. Can't या कैन नॉट लास्ट का मतलब क्या है कि उसके बिना रह ही नहीं सकती है, ठीक है, उसके बिना सर्वाइव नहीं कर सकती, क्योंकि छोटे बच्चों को वैसे भी अपनी मदर की ज़रूरत है। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि कितना ज़्यादा ज़रूरी है वो चिड़िया अपनी फैमिली के लिए, ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर है? अच्छे से आगे बढ़े। देखिए, कहीं पर भी कोई भी डाउट रह गया अगर, तो आपको उस डाउट को लेकर आगे नहीं चलना है, आपको डेफिनेटली वो डाउट मुझसे पूछ लेना है, कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर पूछना है स्टूडेंट्स, डाउट लेकर आगे नहीं बढ़ना है। और इसी के साथ इस वीडियो को भी आपको लाइक कर देना है, ठीक है। देखिए, what do you like most about the poem? अब इस पोएम के बारे में आपको सबसे ज़्यादा क्या चीज़ पसंद आती है? Basically I like the compare, ये आपका एक ओपिनियन पूछा गया है कि आपको क्या पसंद आता है। जो बेस्ट पार्ट है वो ये लगता है कि जो कंपैरिजन है of the state of the tree before and after the goldfinch bird arrives and it makes the death like tree alive. Basically पूरा ये एक तरीके से मेन आइडिया भी है इस पोम का। कैसे मेन आइडिया कैसे है स्टूडेंट्स, क्योंकि इस ये कंपैरिजन ही तो हो रहा है ना कि किस बिफोर एंड आफ्टर इफेक्ट जो मैंने आपको बताया था बिफोर एंड आफ्टर, तो ये जो एक कंपैरिजन है, ये जो तुलना एक होती है कि बर्ड के आने से पहले और बर्ड के जाने के बाद किस तरीके की सिचुएशन है, और बर्ड जब रहती है यानी बर्ड के आने से पहले और बर्ड के आने के बाद जो सिचुएशन होती है पेड़ की या जो यंगर वंस है, जो चिड़िया के बच्चे हैं उनकी, वो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। वही कंपैरिजन तो पूरी इस पोम के अंदर दर्शाया गया है, राइट। तो देखिए, I like the comparison of the state of the tree before and after the goldfinch bird arrives and it makes the death-like tree alive. कि वो बेजान सा पेड़ ऐसा लगता है कि इस बर्ड ने जैसे उसके अंदर जान फूंक दी है। ठीक है, इजी था स्टूडेंट्स, प्रॉब्लम तो नहीं। आगे बढ़ते हैं। Next is what does the phrase her barred face identity mask mean? यानी इसका बार्ड फेस आइडेंटिटी मास्क, इस फ्रेज का ये जो लाइन दी गई है आपको पोम में, उसका मतलब क्या है? Basically it means that the bird's face become became her identity and symbol of recognition. Why so? क्योंकि एक जो पट्टी है, ब्लैक कलर की पट्टी है जो इस बर्ड के चेहरे पर है, तो ये पट्टी की वजह से ही वो समझ में आ रही है कि हाँ कोई बर्ड भी बैठी हुई है। अदरवाइज वो तो पीले रंग की पत्तियों में, पीली धूप के अंदर एकदम गायब सी ही हो गई है, दिखाई ही नहीं दे रही है। सिर्फ मूवमेंट जो हो रही है पेड़ की, उससे समझ में आ रहा है कि कोई है, लेकिन कौन है, कौन सी बर्ड है, वो नहीं समझ में आ रहा। तो दो तरीके हैं, एक तो ये पता लगाने के कि हाँ भाई दिखाई अगर नहीं दे रही है, पीले रंग की ही कोई बर्ड होगी तभी तो एकदम दिखाई नहीं दे रही, इस पीले रंग में ही उसकी बॉडी का कलर मिल गया होगा एकदम, तो हम अंदाज़ा लगाते हैं हाँ गोल्ड फिंच होगी। इसके अलावा जब उसका चेहरा नज़र आता है तो उस वो बन जाता है उसका सिंबल ऑफ रिकग्निशन, यानी पहचान हम उसी से पाते हैं उसको। राइट स्टूडेंट्स, अच्छे से क्लियर है, समझ में आ गया? आगे बढ़े। Now next is note down. ये वा, वो वाली चीज़ें हैं जहाँ जैसे साउंड वर्ड्स हैं स्टूडेंट्स, पोएम के अंदर ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंस रखती हैं क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बन जाते हैं। कई बार इंडिविजुअली ना आके आ, ये एक ही क्वेश्चन में तीन चार क्वेश्चंस जो पूछ लिए जाते हैं, उस तरीके से ये क्वेश्चंस अक्सर आ जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला है साउंड वर्ड्स आपको बताने हैं इस पोएम में, वो सारे वर्ड्स जो साउंड वर्ड्स हैं, जैसे ट्विचिंग, चिरप, चिटरिंग्स, ट्रिलिंग्स, विस्परिंग, ये सारे ही वर्ड्स जो हैं वो एक साउंड क्रिएट करते हैं। अब यहाँ पे अगर आपको लग रहा है कि ट्विचिंग वर्ड जो है, मैम आपने जब एक्सप्लेन कर रहे थे तब आपने एक एक्शन के तौर पे बताया था कि ट्विचिंग का मतलब एक एक्शन होता है। Yes, it is an action, it is a movement of body. लेकिन यहाँ पर बेसिकली ट्विचिंग, ये जो मूवमेंट है स्टूडेंट्स, उससे साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। कौन सा साउंड प्रोड्यूस हो रहा है? जो चिड़िया आ रही है, जा रही है, जो भी ये आवाज़ हो रही है, इसी की वजह से हो रही है। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स ये कोई रेगुलर टेक्स्ट नहीं है। जब भी हम पोएम्स की बात करते हैं तो उसमें ये ध्यान रखना होता है कि अगर किसी, जैसे इस केस में मैं बताऊं कि अगर कोई एक्शन की वजह से कोई साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, फॉर एग्जांपल यॉर्निंग, यॉन करने का मतलब क्या होता है, उबासी लेना। लेकिन अगर उस यॉर्निंग इस वर्ड का किसी पोएम के अंदर इस्तेमाल हो रहा है किसी साउंड को दर्शाने के लिए, तो देखा जाए तो यॉर्निंग करना एक एक्शन है, बट वहाँ पर ये साउंड की तरह इस्तेमाल होगा क्योंकि ये उस कैटेगरी में आ जाएगा जहाँ पर साउंड एक प्रोड्यूस हो रहा है। यहाँ पर भी ट्विचिंग से एक साउंड प्रोड्यूस हो रहा है चिड़िया के आने का, जो पंख वो फड़फड़ा रही है उसका। चिरप, चिटरिंग, ट्रिलिंग्स, विस्परिंग, ये तो साउंड है ही, और ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया था। फुसफुसाना या जो ये ची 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 है, ये जो चिड़ियाओं की आवाज़ है, चिड़िया के जो बच्चे हैं उनकी जो आवाज़ है, तो ये सारे साउंड वर्ड्स हैं। इस पोएम में ये जो साउंड वर्ड्स या एक्शन वर्ड्स जो हैं उन्हें, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। इनफैक्ट ये different types of questions combined होके कई बार सिंगल क्वेश्चन के तौर पे भी पूछा जाता है। राइट स्टूडेंट्स, यहाँ तक क्लियर है क्या? आगे बढ़ें। Next is the movement words. अब यहाँ मूवमेंट कौन से कौन से वर्ड्स दिखा रहे हैं बताइए। Comes, enters, starts up, flirts out, launches away, tremble, subside. ये वाले जो सारे वर्ड्स हैं वो सिर्फ मूवमेंट दिखा रहे हैं, ठीक है, कि जिसकी कि बर्ड आई, फिर उड़कर वापस अपने घोंसले पर आई, फिर घोंसले में दाना दिया, फिर सब फड़फड़ा रहे थे तो किस तरीके से पूरा जो पेड़ है ट्रेम्बल कर रहा था, फिर उड़कर वापस ब्रांच के सिरे पर चली गई और फिर वापस आकाश में उड़कर चली गई। ये सारे जो एक्शंस हो रहे हैं ये दिखाए गए हैं इनमें। राइट, क्लियर है स्टूडेंट्स, अच्छे से समझ में आ गया। Next is the dominant colour in the poem. It is one of the most important questions है, तो बहुत छोटा सा, बहुत इजी सा, बट वेरी इंपॉर्टेंट बेटा। डोमिनेंट कलर क्या है इस पोएम में, यानी सबसे ज़्यादा किस कलर की बात करिए, और मैं रिपीटेडली बोल रही थी बहुत इंपॉर्टेंट है, it's yellow colour. Leaves are yellow, sunlight the colour is yellow, bird the colour is yellow, it's very important. तो और पतझड़ भी येलो कलर से पतझड़ को भी दर्शाया जा सकता है, तो इसलिए ये कलर येलो। क्लियर है, आ गया समझ में? देन लिस्ट द फॉलोइंग. अब पहला क्वेश्चन है words which describe sleek, alert and abrupt. कौन से वर्ड्स हैं जो ये दर्शाते हैं? लिजर्ड क्या दर्शाता है? Sleek, machine alert, suddenness, abrupt. ठीक है, ये आपको आपके पोअम में भी एज इट इज़ मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है word with the sound च एज इन चार्ट, जैसे चार्ट में सी एच ई जो च है साउंड, तो वो एंड टी आर ट्र, टर नहीं ट्र, ठीक है, जैसे ट्रेम्बल्स में है। तो आपको वो वर्ड्स देखने हैं इस पोअम के अंदर से जिनमें च या फिर ट्र आ रहा हो। अगर कोई ऐसा वर्ड जिनमें ये दोनों ही, अ, साउंड्स जो हैं अगर साथ में भी आ रहे हो then also it is fine, लेकिन यहाँ पर कंबाइंडली नहीं देखना है आपको। वो वर्ड्स जिसमें च आ रहा है एक, और वो वर्ड्स जिसमें ट्र आ रहा है वो एक। कोई ऐसा वर्ड मिले जिसमें दोनों ही साथ में आ रहे हैं तो भी बहुत बढ़िया है, राइट। तो यहाँ देखते हैं हम, देखिए यहाँ गोल्ड फिंच है, च, ब्रांच है च, चिटरिंग है च, चिरप है च, इसके अलावा ट्रिलिंग्स है ट्र, ट्विचिंग है, तो यहाँ च। यहाँ पर आपको ये नहीं देखना है कि ये जो च साउंड है वो वर्ड में कहाँ है, ऐसा यहाँ पर कुछ मेंशन नहीं है। तो यहाँ इस तरीके के क्वेश्चंस में आपको क्या ध्यान देना होता है, अगर आपको साउंड में इस क्वेश्चन में मान लीजिए अगर इस तरीके का कुछ मेंशन होता कि आपको सिर्फ वर्ड के शुरुआत में ही चर्च साउंड देखना है, तो उस केस में क्या गोल्डफिंच, ब्रांच या ट्विचिंग ये आता क्या? जी नहीं, बिल्कुल नहीं आता। उस केस में जैसे चार्ट वर्ड है वैसा ही कुछ आता, या चरब जो है या चिटरिंग जो है, उस केस में सिर्फ यही आते अगर पूछ कहा जाता कि शुरुआत में ही आना चाहिए वर्ड के। अगर आपसे कहा जाता कि लास्ट में आना चाहिए तो जैसे गोल्ड फिंच है, ब्रांच है, तो तभी आना चाहिए। स्टूडेंट्स कई बार लगता है मैम ये हाँ इट्स ईजी हम जानते हैं, I know, लेकिन जितने ईजी और सिंपल क्वेश्चंस होते हैं उतना ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं स्टूडेंट्स और पता, ये सोचते हैं कि हाँ आता तो है ही और इस चक्कर में गड़बड़ कराते हैं, ठीक है, ये नहीं करना है। और जो ट्र है ये देखिए ट्रेम्बल्स, क्लियर है, या ट्रिलिंग्स का ट्र, तो यहाँ ट्र और ट्र आ गया। एक चीज़ और बताती हूँ, यहाँ ये जो चिटरिंग्स है तो ये टी ई आर है, तो ये टर है, ट्र नहीं है, ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर है, अच्छे से समझ में आ गया यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है other sounds that occur frequently in the poem, मतलब वो साउंड्स जो फ्रीक्वेंटली, कुछ साउंड्स ऐसे हैं जो फ्रीक्वेंटली ही, आ, इस जो पोअम के अंदर है फ्रीक्वेंटली आ रहे हैं, यानी बारंबार, बार बार आ रहे हैं, ठीक है। तो वो कौन कौन से हैं देखिए, I N G sound in words like twitching, ये जो इंग का साउंड है, अब आप सोच रहे हैं मैम ये तो एक वर्ड ही है आई एन जी, ये साउंड कैसे हुआ? जो पोएम्स होती हैं स्टूडेंट्स, उनको आप अगर सॉन्ग्स के साथ कंपेयर करेंगे तो एक ये जो जो सिमिलैरिटी उनमें से एक समझ में आएगी कि जो सॉन्ग्स होते हैं ज़्यादातर में जो आखिरी वर्ड होता है वो राइम कर रहा होता है। पोएम्स में भी यही होता है यूजुअली, ठीक है। जाना आना इस तरीके के जो होते हैं तो वो वर्ड्स जो होते हैं राइम कर रहे होते हैं, सिमिलर साउंड होता है। तो जब हम उसको, अगर सॉन्ग की बात करूं तो जब हम उसको म्यूज़िक दे रहे होते हैं या उसको धुन दे रहे होते हैं, कोई एक यू नो म्यूज़िक कॉम्पोजिशन जो होता है, गाना जब बना रहे होते हैं सुर लय के अंदर, तो उसकी एक लय निकल कर आती है और उसी सुर में उसी म्यूज़िक के हिसाब से हम उसको फिर गाने को गाते हैं। पोएम्स के साथ भी बिल्कुल वैसा ही है। या अगर मैं आपको कहूँ जो शायरी होती है वो भी तो पोएट्री ही होती है। शायरी को भी, या अगर कोई उर्दू ये जो शेर होते हैं उन्हें भी बोलने का एक अंदाज़ होता है, एक तरीका होता है, एक लय होती है, ठीक है, उस लय में बोला जाता है। या रैप म्यूज़िक होता है या दोहे होते हैं, ठीक है, दोहे जैसे कबीर के दोहे हैं या श्लोक है, ये सारे मैं आपको वो उदाहरण दे रही हूँ जो एक लय के साथ बोले जाते हैं जिसमें हल्का सा स्वर होता है। उनको यूजुअल हम जो कॉन्वर्सेशन वाला जो टोन होता है उसमें नहीं बोलते हैं, ठीक है, एक लय में बोलते हैं, एक म्यूज़िक और एक ताल भी होती है बेसिकली, ठीक है। जब पोएम की बात कर रहे होते हैं तो ये I N G भी एक साउंड निकल कर आता है, ठीक है, twitching, something like that, chittering, इस तरीके से एक साउंड निकल कर आता है। हम उसको सीधा सीधा पढ़ लेते हैं but it is not like that. एक छोटा सा एग्जाम्पल और देती हूँ, जैसे बच्चों की एक पोएम है ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, तो कभी भी उसको ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार कह के नहीं, हम हमें आज भी जब हम बोलते हैं तो ऐसे twinkle twinkle little star, you know, गाना गाने के हिसाब से बोलते हैं। It is like song only. तो ये लिटिल स्टार, तो ये जो स्टार है वो एक तरीके का ये धुन में आता है, है ना, तो वही और स्वर में आता है, धुन, ये, ये जो साउंड है साउंड में आता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर ये I N G वही साउंड है, twitching, chittering, wing, trilling, something like that. Whispering भी है, तो जैसे विस्परिंग्स और चिटरिंग्स और विंग्स ये साथ में आते हैं। ट्विचिंग और ट्विचिंग आई थिंक अकेला ही रह गया है यहाँ पे, बाकी सब क्योंकि सब में लास्ट में एस लगा हुआ है तो ये साथ में आ रहे हैं, बाकी I N G sound ये है, ठीक है। इसके अलावा और भी ऐसी पोएम्स होंगी ज़रूर जो बचपन में हमने ज़रूर गाई हैं। For example Johnny Johnny yes papa, isn't it.
क्लियर है स्टूडेंट्स? आई होप तो आपको ये आईएनजी वाला साउंड एग्जैक्टली क्या होता है वो भी अच्छे से क्लियर हो ही गया होगा और समझ में आ गया होगा। और स्टूडेंट्स इसी के साथ हमारा ये जो वीडियो है वो होता है कंप्लीट। आई होप आपको ये सभी क्वेश्चन आंसर्स, एक्सप्लेनेशन बढ़िया से समझ में आ गए होंगे। और अगर हाँ तो वीडियो में कमेंट करके मुझे बताना मत भूलिएगा कि कैसी लगी आपको ये वीडियो। कहीं कोई डाउट रह गया है तो वो भी मेक श्योर आप ज़रूर से ज़रूर मुझसे पूछ लें ताकि मैं आपकी हेल्प कर सकूँ, इजंट इट। और स्टूडेंट्स साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि बाकी स्टूडेंट्स का भी बेनिफिट हो सके। और इसके अलावा अगर अभी तक आपने Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, जल्दी से इसे सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि यहाँ मिल रहे हैं ये सभी के सभी टॉप कोर्सेज एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए ये सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं and again free of cost available है, तो इसका फ़ायदा उठाना है। इसी के साथ Magnet Brains English medium channel पर भी केजी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के स्टूडेंट्स के लिए सीबीएसई बोर्ड अवेलेबल है and again free of cost. तो यहाँ पर स्टूडेंट्स दोनों ही चैनल्स पे ये जो फ्री एजुकेशन आपके लिए प्रोवाइड करवाई जाती है उसका फ़ायदा आपको उठाना ही उठाना है क्योंकि बहुत शानदार अपॉर्चुनिटी है, राइट। इसके अलावा ई बुक्स और ई नोट्स की बात अगर करें तो वो भी अवेलेबल हैं। ई नोट्स के बारे में मैं एक चीज़ ये बता दूं कि ये ऑर्गेनाइज्ड फॉर्मेट में अवेलेबल है और प्रैक्टिस सेट्स के साथ अवेलेबल है। अब ये आपको मिलेंगे कैसे, तो अगर आपको ये चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ मिल जाएंगी आपको लिंक्स, दोनों की ही अलग-अलग लिंक्स मिल जाएंगी। इन लिंक्स पे क्लिक करते ही आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी कि किस तरीके से आप ई नोट्स या ई बुक्स पा सकते हैं, राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है। इसके अलावा Magnet Brains Hindi और english मीडियम को इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर और फेसबुक पर फॉलो करना ना भूलें ताकि आपको सभी लेटेस्ट अपडेट्स, जानकारियाँ सब मिल जाए। जैसे आ, लाइव कब हो रहा है, लाइव का शेड्यूल क्या है, कोई वीडियो कब आ रहा है, हर सब्जेक्ट और हर क्लास से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट है वो आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना पड़ेगा कि इस सब्जेक्ट का लाइव कब है या उस क्लास का लाइव कब है and other things as well. ठीक है स्टूडेंट्स, तो हमें फॉलो करना आपको बिल्कुल नहीं भूलना है दोनों ही चैनल्स को। और इसके साथ ही लास्ट में मैं फिर से एक बार बता दूं, डाउट होने पर पूछ लीजिए, कैसी लगी वीडियो बताना मत भूलिए, लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और सबसे ज़रूरी बात अपना ध्यान रखिए। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Take care and bye bye.